तो आज मैं बनाने जा रही हूं चिकन चिली यह रेस्टोरेंट स्टाइल है इसे जरूर ट्राइ करिए तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे तो इसके लिए मैंने ले लिया है दो चम्मच लेसुनतरक का पेश्ट एक चम्मच काली मिल्च पाउडर है नमक डाल देंगे स्वादा नुसार और डाल देंगे दो चम्मच वेनेगर इसको मिक्स कर दें और इसमें हम डाल देंगे एक पुल्डा इसे भी मिक्स कर दे मिर फिर हम यूदी डालेंगे तीनontin कॉन फ्लोर आ रॉर और दो चम्मच मेदा tiyaar diyao जाद रखे इसका तीन चम्म HOLD तो एक चमच मैदा होगा, अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल, मिक्स कर देंगे, और इसे हम आधे गंटे से एक घंटे के लिए महरीने होने के लिए रख देंगे, अलग बॉल में डालेंगे, हम थोड़ा सा पानी, इसमें डालेंगे एक श्पून वेनेगर, दो चमच ह में दालेंगे हमब दालेंगे दो सीरे दो चमश चीली सॉस इन जाना का वह कि दो पर रिच्प Wait वाद हम इसमें डाल देंगे एक चमश कहलें शुरू इसे भी मिक्स कर दें इसे इतना मिक्स कर लें कि इसमें से कोई गुपली बाहर नहीं दिकhet एक से मिक्स हो चुका है फिर ने लिया था 9 लेसुन अधा इंक यह अधा श्यम्ला मिल्च है इस तरह से मोटा च काटना है प्याज को भी ऐसे काटके एक अलग निकालने वहाँ पत्ते हैं हरा पार्ट मैने अलग कर लिए शफेर पार्ट तो अब हम तेल को गरम कर लेंगे और उसमें डाल देंगे चिकन को और इसे हमें फ्राइ करना है जब एक तरफ से पूरा सेट हो जाए तभी चिकन को पल्टे इसे पलटते हुए चलाते रहें और अब फ्लेम को लो कर देंगे झ्थे और दीरे-दीरे हमें करी को भूण के रिट कर लेना है दूसरा बैच मैंने डाल दिया है इसको भी इसी तरह लाल करें मिकाल यदि दाला हमें जादा रोश्ट करना है फिर हम इसमें डाल देंगे जो हमने सॉस बनाया हुआ था इसको सॉस को पहले मिला लें हैं ताकि कॉन फ्लोर नीचे ना बैठ गया हो फिर इसमें डाल देंगे हम साही है को इसे मिक्स कर लें तोटली ऑप्शनल आप चाहें डालें चाहें ना डालें पर इसे कलर बहुत अच्छा आता है कि मिक्स कर दें इसको अब मैंने थोड़ा सा इसमें नमक डाला था और थोड़ी सी चीनी डालेंगे इसे मिक्स कर दें और जब इस तरह से पकने लग जाए तो हम इसी स्टेज पर डालेंगे चिकन को यह पूरी तरह से रेडी हो चुका है मैंने ग्रेवी वाला बनाया हुआ है तो इसे ड्राइ करने की जरूरत नहीं है इस पे अनियन स्प्रिंग छिड़क दें यह पूरी तरह से रेडी है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है इसे जरूर प्राइब करिए पसंद आया तो लाइक करिए चैनल को सब्सक्र करिए और शेर करना ना भूलिए thanks for watching